शिक्षा के नाम पर व्यापार करने वालों पर प्रशासन का चाबुक चल गया है। जबलपुर कलेक्टर लगातार शिक्षा के नाम पर मनमानी फीस वसूलने वालों पर Hunter चला रहे हैं। अब Jabalpur के 8 नामचीन स्कूलों पर प्रशासन ने सख्त कार्रवाई की है। प्रशासन ने इन स्कूलों पर 2-2 लाख रुपए का जुर्माना ठोका है, तो वहीं अब इन स्कूलों को फीस के 54 करोड़ रुपए भी लौटाने पड़ेंगे।
इन 8 के स्कूलों पे मध्य प्रदेश निजी विद्यालय फीस एवं अन्य विषयों के विनियमन अधिनियम 2017 के अंतर्गत जांच के उपरांत कार्यवाही की गई है। इनके द्वारा जो विगत सत्रों में शुल्क वृद्धि की गई थी वो चूँकि अधिनियम के अनुरूप नहीं थी, इसलिए उसे जिला स्तरीय समिति के द्वारा फीस वृद्धि को अमान्य किया गया और अमान्य करने के बाद फीस वृद्धि के पहले जो उनका शुल्क था उसी शुल्क को अब लेने के लिए उन्हें बोला गया है और इस दौरान उन्होंने जो भी शुल्क लिया है उसे बच्चों को प्रतिदाय करने के निर्देश दिए गए हैं और चूँकि एक्ट के अनुसार नहीं था तो उस पर 2-2 लाख रुपए की पेनल्टी भी लगाई गई है और 30 दिन का इसके लिए समय दिया गया है। ये सभी 8 स्कूलों को आदेश जारी कर दिए गए हैं। 2 लाख प्रति विद्यालय, 8 स्कूल हैं तो आठों को 2-2 लाख का है। ये लगभग 54.23 के लगभग, 54.3 करोड़ के लगभग नहीं होगा। सब जगह कार्रवाई होगी, सभी स्कूलों पे अधिनियम के अनुसार उनसे कार्रवाई कराई जाएगी, इसमें कोई दो मत नहीं।
दरअसल ये पूरी कार्यवाही मध्य प्रदेश निजी विद्यालय फीस अन्य विषयों के विनियमन अधिनियम 2017 के तहत की गई है। पहले प्रशासन ने अपने स्तर पर जांच कराई और जब ये पाया कि जिले में चलने वाले 8 निजी स्कूलों ने मनमानी तरीके से फीस में बढ़ोतरी की है और इसकी सूचना न तो जिला प्रशासन को दी है और न ही जिले की शिक्षा समिति को ही इसकी खबर की गई। प्रशासन ने बढ़ी हुई फीस के स्ट्रक्चर को अवैध घोषित कर दिया। साथ ही प्रशासन ने सभी स्कूलों को निर्देशित किया है कि वे बढ़ी हुई फीस वसूली की बजाय बढ़ोतरी पहले की फीस ही अभिभावकों से वसूलेंगे। प्रशासन ने सख्त कदम उठाते हुए जिले के सभी 8 निजी स्कूलों के मालिकों को यह भी निर्देशित किया है कि वो जुर्माने की 2-2 लाख की राशि 30 दिन के अंदर लोक शिक्षण संचालनालय के बैंक खाते में जमा करेंगे। प्रशासन की जांच में इस बात का खुलासा हुआ है कि शहर के सभी 8 निजी स्कूलों के द्वारा 74,000 से ज्यादा बच्चों से 54 करोड़ से अधिक की रकम फीस के रूप में वसूल की गई है। प्रशासन ने इस राशि को अभिभावकों को वापस करने का भी फरमान जारी कर दिया है। प्रशासन की इस कार्यवाही से निजी स्कूल मालिकों में एक बार फिर हड़कंप मच गया है। इसके पहले मई में भी कलेक्टर दीपक सक्सेना की अगुवाई में जिले में मनमानी पर उतारू निजी स्कूलों के खिलाफ ताबड़तोड़ कार्यवाही की गई थी। तब 12 से ज्यादा स्कूलों के प्रिंसिपलों और उनके मालिकों के खिलाफ FIR दर्ज कर उन्हें जेल तक भेज दिया गया था। निजी स्कूलों पर आरोप है कि उन्होंने पिछले कुछ सालों में Jabalpur में संगठित गिरोह बनाकर अभिभावकों से फीस के नाम पर अरबों की रकम वसूल की है। प्रशासन की जांच में यह आंकड़ा करीब 200 करोड़ के पार जा चुका है।
फिलहाल प्रशासन के इस कदम से अभिभावकों में खुशी का माहौल है। जबलपुर से धीरज शाह की रिपोर्ट, MP Tak।